तो आई बीजेपी कि दरब से क्या कुछ कहा जा रहा है आईए वो भी सुनते हैं जिनके नाम के ओपर बिलिंग रेस करके टेस्टिंग करा दी गई अब जो उपरा जेपाल महोदे ने यह लिखा है और यह अब पब्लिक डोमेन में है मीडिया में उसके बिंदु करमांग 33 पे देखें तो लिखा हुआ 10s of thousands of tests were recommended prima facie to the ghost patient यानि जिनका अस्तित्व ही नहीं था यही अंतर है हमारे प्रधान मंत्रीष्टी नरेंद्र मोदी जी के द्वारा हर टीज digitally transfer होती है इसलिए ये लोग आधार का भी विरोध करते थे क्योंकि ये दिवेक्टी का अधार कार्ड है और digitally उसके account में transfer हो रहा है तो उसमें किसी भी प्रकार का जोल होने की संभावना नहीं है पर यहां पर फिर empirical data proving entry of the fake mobile numbers blank mobile numbers of the fictitious patients, fake attendance of the doctors and fictitious data of the patient established with a widespread corruption, manipulation of the documents, forgery of the record with the sole intention to loot the government tax checker and extended under the benefit of the private parties operating at AAMC as well as the dispensaries, polyclinic and hospitals of the daily government यानि आप ये बहुत साफ हो गया आप कि पहले आपने महला क्लिनिक बनाई फिर उसमें जाच, पहले मामूली जाच होती थी फिर बड़ी जाच की विवस्ता की फिर वो सब में आ रही है, यानि अभी तक तो दारू का गोटाला था, अब दवा का गोटाला भी हो गया, यानि दवा और दारू दोनों में गोटाला करके कौन दिखा रहा है स्वग होशित भारत नत्म विभूशित जिनोंने अपने ही भारत अपने दे रखा है कटर इमानदारी का तो मैं कह सकता हूं जिविपशना के ध्यान से लेकर और चुनाओ प्रचार तक की समस्त नाठकीता के मध्य कटर इमानदारी का ये किरदार पूरी तरीके से तार-तार हो गया है अब हम ये भी कहना चाहते हैं कि आज वो कहने का प बवाली अब सवाली बन गए जिन्होंने राजनीत की शुरुवात ही अब ये मैं बवाली शब्द ऐसे नहीं कह रहा हूं ये बताईए आप सबने देखा था ना कि सीड़ी लगा कर तार काट रहे थे ये नेता का किरदार है 26 जनवरी के दिन धरना कर रहे थे ये मैंने कहा और याद करिए 2014 के समय भारती जनता पार्टी के कारेले के उपर आके पत्राओं किया था जिसमें इनकी सर्वोच्य समिति के सदस्य थे जैसे हमारे आप पार्लेमटरी बोर्ड है इसलिए मैंने कहा अब बवाली अब सवाली बन गए है और सवाल किस से पूछ रह डाटे हैं आज उसी किरदार को वो दिखाने का प्रयास कर रहे हैं और जहां तक टेक्निकलिटी की बात है तो अगर उनको लगता है कि कोई टेक्निकल इशू है तो वो नियाले से जाकर समधान प्राप्त कर सकते थे मगर यहां टेक्निकल नहीं मॉरल इशू है